Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूँ रोली और आज मैं बात करने वाली हूँ pregnancy test kit में जो लाइट लाइन आती है उसका रीज़न क्या होता है। हम होम pregnancy kit का उपयोग करते हैं घर पे प्रेगनेंसी कंफर्म करने के लिए और इस किट पे मेंशन होता है कि अगर सिर्फ एक लाइन आ रही है पिंक कलर की तो प्रेगनेंसी नेगेटिव है, अगर दो लाइन आ रही है तो प्रेगनेंसी पॉजिटिव है। लेकिन प्रॉब्लम तब आती है जब एक लाइन तो डार्क आ रही है, एक लाइन बहुत ही फेंट आ रही है, बहुत ही लाइट आ रही है, तब हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि इसका क्या मतलब है। तो आज इस वीडियो में मैं इसी पे बात करूंगी डिटेल में। तो सबसे पहला रीज़न जो है जिसकी वजह से ये फेंट लाइन आती है, इसमें क्या होता है कि कई बार हमें बहुत क्यूरियोसिटी होता है जानने का और हम बहुत जल्दी चेक कर लेते हैं। जो रिकमेंडेड होता है, आप उस किट को जब उस पर उसका डिटेल पढ़ेंगे कि किस तरीके से इसको यूज़ करना है, तो उसमें मेंशन होता है कि ये मिस्ड पीरियड के तीन चार दिन के बाद यूज़ करना होता है। तो कई बार होता है कि हम इतनी जल्दीबाजी में बहुत पहले ही चेक कर लेते हैं, तो अगर हम अर्ली चेक कर लेंगे तो हमारे यूरिन में, क्योंकि ये यूरिन से टेस्ट किया जाता है, हमारे यूरिन में जो एच सी जी हार्मोन है जिसको ये रीड करता है, वो हार्मोन इतना होता नहीं है कि उसमें लाइन अच्छे से आए, डार्क आए। तो जो हमारा हार्मोन है एच सी जी जो डिटेक्ट होता है इस किट के थ्रू, जो हमें लाइन में दिखता है, वो जनरली जो है मिस्ड पीरियड के तीन चार दिन के बाद ही इतना होता है कि वो डार्क लाइन क्रिएट कर सके। तो पहला रीज़न तो हो गया कि हम बहुत जल्दी चेक कर लें तो भी लाइट लाइन आएगी। तो इसको कंफर्म करने के लिए आप एक हफ्ते के बाद चेक करें तो आपको सही से पता चल जाएगा। सेकेंड जो रीज़न होता है वो होता है डिलेड ओवुलेशन। अगर ओवुलेशन ही लेट हुआ है तो कंसेप्शन भी लेट होगा, जिसकी वजह से अगर आप चार पाँच वीक पे जो रिकमेंडेड होता है फाइव वीक, उस पर आप चेक भी कर रहे हैं तो भी लाइट लाइन आ जाती है, क्योंकि हमारा जो ओवुलेशन है वो लेट था, कंसेप्शन उसकी वजह से लेट हुआ, तो ऑब्वियसली हार्मोन जो है एच सी जी वो भी कम होता है। तो आप इसको वापस रिपीट टेस्ट करें पाँच चार पाँच दिन के बाद, तो आप उसको कंफर्म कर लेंगे। थर्ड जो रीज़न होता है वो है एक्टोपिक प्रेगनेंसी, मतलब प्रेगनेंसी है लेकिन वो अपनी सही जगह पे नहीं है, या तो फैलोपियन ट्यूब पे है या कहीं और है वो। इस रीज़न में से भी जो हार्मोन है एच सी जी वो अच्छे से नहीं बढ़ता है और हमें बहुत ही लाइट लाइन आती है। काफ़ी हम पाँच छः वीक के बाद भी चेक करते हैं तो भी हमें लाइट लाइन आती है, तो उसका रीज़न एक्टोपिक प्रेगनेंसी होता है। फोर्थ जो रीज़न होता है वो है missed abortion, मतलब कंसेप्शन हुआ और वो एबॉर्ट हो गया किसी रीज़न से, तो ऐसी कंडीशन में जो हार्मोन है वो बना फिर वो डिक्लाइन होने लगा, तो उस कंडीशन में भी आप अगर फाइव सिक्स वीक पे भी चेक कर रहे हैं तो भी आपको लाइट लाइन मिलेगी, क्योंकि वो missed abortion हो चुका है, वो जो हार्मोन है अब वो बढ़ेगा नहीं, वो घट रहा है, तो इस कंडीशन में भी आपको लाइट लाइन ही दिखेगी। फिफ्थ जो रीज़न है वो है केमिकल प्रेगनेंसी, और इसमें जो सेक है वो नहीं होता है, आपको पीरियड भी आ जाते हैं, लेकिन अगर आपने चेक किया तो आपको लाइट लाइन दिखती है, बट इसके बाद पीरियड आ जाता है, इसका मतलब है कि प्रेगनेंसी नहीं है। नेक्स्ट जो रीज़न है वो है जो कि बहुत रेयर है, तो हर किसी को ये नहीं हो सकता, बहुत ही बहुत ही रेयर है ये, वो होता है ट्यूमर। अगर आपके यूट्रस में ट्यूमर है तो उसकी वजह से भी एचसीजी हार्मोन रेज होने लगता है और अगर आप pregnancy test कर रहे हैं किट से तो भी आपको फेंट लाइन दिख सकती है। बट मैं फिर मैं आपको ये बात दोबारा बता रही हूँ कि ये बहुत रेयर कंडीशन होती है। नेक्स्ट जो रीज़न है वो है इनफर्टिलिटी ट्रीटमेंट। अगर आप प्रेग्नेंट होने के लिए इनफर्टिलिटी ट्रीटमेंट करवा रहे हैं तो उसमें डॉक्टर्स ना एचसीजी हार्मोन देते हैं, उसके इंजेक्शन्स लगाते हैं। तो उस कंडीशन में भी क्योंकि आप प्रेगनेंसी के लिए ट्राई कर रहे हैं और आपने pregnancy test किया तो आपकी बॉडी में एचसीजी हार्मोन ऑलरेडी इंजेक्शन्स के थ्रू है, तो भले आप प्रेग्नेंट हो या ना हो आपको वो टेस्ट में आ जाता है, लाइट लाइन होती है। और ये आप देखिएगा ये लाइनें प्रोग्रेस नहीं करती हैं, जैसे कि आपने चार चार दिन के बाद चेक किया, पाँच दिन के बाद चेक किया, तो ये डार्कर नहीं होती हैं, ये लाइट होती जाएंगी, ये डार्क नहीं होंगी। जबकि प्रेगनेंसी होने पे लाइन डार्क होती चली जाएगी। भले आपको स्टार्टिंग में फेंट लाइन दिखा, आपने वन वीक के बाद फिर से टेस्ट किया तो वो लाइन पहले से और डार्क हो जाएगी, ठीक है। तो ये एक सबसे बड़ा डिफरेंस है। जब लास्ट जो रीज़न है वो होता है इवोपरेशन लाइन। आप जब किट लेते हैं उसके ऊपर लिखा होता है, मेंशन होता है बहुत ही क्लियरली कि जो आप रीडिंग लेंगे वो विद इन फाइव मिनट्स लेंगे। तो जब आप उसके ऊपर यूरिन ड्रॉप्स डालते हैं तो आपको जो रीडिंग लेना होता है वो फाइव मिनट के अंदर लेना होता है। लेकिन कई बार हम भूल जाते हैं, हमने टेस्ट किया और हम रख करके वो किट को भूल गए और हमने दस मिनट पंद्रह मिनट के बाद देखा और हमें लाइट लाइन आई और हम कंफ्यूज हो जाते हैं। तो उसमें सबसे बड़ा रीज़न होता है कि वो इवोपरेशन लाइन होती है, जो यूरिन है वो इवोपरेट होता है, जिसकी वजह से वहाँ पे लाइन दिखती है। तो ये लाइन है, इसमें मतलब ये हुआ इसका कि प्रेगनेंसी नहीं है, सिर्फ एक फॉल्स आपको लाइन दिख रही है। जनरली ऐसा होता है कि अगर आपकी उस, आपने pregnancy kit से टेस्ट किया और विद इन फाइव मिनट आपने रीड किया और फेंट लाइन आई तो जनरली प्रेगनेंसी पॉजिटिव होती है, क्योंकि ऐसे जो हार्मोन इतना नहीं होता है तो वो लाइन लाइट होती है। तो जिसके लिए मैं आपको बोलूँगी कि आप उसको रीटेस्ट करें चार पाँच दिन के बाद, तो आपको सही से पता चल जाएगा। और वैसे भी प्रेगनेंसी को कंफर्म करने के लिए हमेशा सोनोग्राफी की जाती है, जिसमें सेक को देखा जाता है, बेबी की पोजिशनिंग देखी जाती है सिक्स वीक पे। तो ये तो मस्ट होता ही होता है। अगर आपका सिक्स वीक का हो गया और लाइन आपको लाइट ही दिख रही है, आप बार बार चेक कर रहे हैं और लाइट लाइन दिख रही है, तो आपको वैसे भी अपने गायनिक के पास जाना चाहिए और जो आपकी गायनेकोलॉजिस्ट होंगी वो अल्ट्रासाउंड के थ्रू कंफर्म कर लेंगे कि आपकी बॉडी में जो सेक है वो है कि नहीं है और प्रेगनेंसी मतलब कहाँ पे है, एक टॉपिक है या क्या है, वो जो भी डिटेल्स हैं वो कंफर्म जो होगा वो सोनोग्राफी के थ्रू ही होगा। जो किट होता है वो सिर्फ आपकी बॉडी में एचसीजी हार्मोन का लेवल है प्रेजेंट या नहीं, ये वो चेक करता है। तो ये सारे रीज़न होते हैं pregnancy test kit में फेंट लाइन आने के। तो होप आपको अच्छे से समझ आ गया हो। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।